Hello everyone, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. आज की इस वीडियो सीरीज़ में हम बात करने जा रहे हैं 200 plus most important question of animal husbandry के। तो आप इस वीडियो की वीडियो सीरीज़ के एंड तक ज़रूर बने रहें। इसमें हम most important question animal husbandry के बात करेंगे, जो कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यदि आप UKSSSC assistant agriculture officer AAO की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आप इसके कंप्लीट कोर्स को परचेस करने का सोच रहे हैं तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। इस कोर्स का प्राइस 899 रुपीज़ है। इसके जो फीचर्स हैं, आपको इस कोर्स में फुल स्टडी मटेरियल्स की ई बुक्स जो कि डाउनलोडेबल और प्रिंटेबल रहेंगी आपको प्रोवाइड की जाएगी। टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल कराई जाएगी, क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी और इस कोर्स की जो वैलिडिटी है आपके एग्ज़ाम तक वैलिड रहेगी। तो आप यदि इस कोर्स को परचेस करना चाह रहे हैं तो आप हमारे Android application agriculture and GK में जाकर इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, या आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी गई है, आप वहां से भी इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। चलिए तो हम आज की अपनी वीडियो सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं animal husbandry के। तो animal husbandry के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम हिंदी में बात करें, ठीक है। तो जो फर्स्ट जो आपको पॉइंट दिया है कि भारत उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी से ही दुग्ध उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पे है और आज भी ये फर्स्ट पोजीशन में है मिल्क प्रोडक्शन की, ठीक है। अब सबसे ज़्यादा हमारे देश में क्या क्या पाया, पाला जाता है, तो गाय और भैंस को यूपी में सबसे ज़्यादा इसको पाला जाता है, ठीक है। कहाँ पे? अब ये जो है यूपी में सबसे ज़्यादा इसको पाला जाता है, गाय और भैंस दोनों को। अब हम बात करें तो जो गोट है, गोट का जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है वो है राजस्थान में है, ठीक है, गोट की। उसके हम बात करें कि सर्वाधिक दूध देने वाली भैंस जो है वो मुर्रा है, सर्वश्रेष्ठ नस्ल है। तो जो मुर्रा भैंस, ये क्या है नस्ल, इसकी जो ब्रीड से हम आगे उसमें भी क्वेश्चंस देखेंगे। और सबसे जो भारी की बात करें तो जाफराबादी इसकी है। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान जो है वो हिसार में, कहाँ पे ये हिसार में लोकेटेड है। विश्व में क्लोन द्वारा उत्पादित दूसरा भैंस गरिमा जो हरियाणा राज्य के कलिया, करनाल में हुआ था। ऐसी फसल जो किसानों द्वारा सीधे व्यापार लाभ के लिए लगाई जाती है, व्यापारिक या नकदी फसलें कहते हैं। देखो नकदी फसलें दैट मीन्स हम बोलते हैं इसको कैश क्रॉप्स। कैश क्रॉप्स क्या होती हैं? ऐसी फसल जो कि किसान क्या करता है, डायरेक्ट सीधे व्यापार के लिए उगाता है, ठीक है, डायरेक्ट उसको, ताकि वो उसको बेच सके और उसको नकद मिल सके, उसे हम नकदी फसल कहते हैं। जैसे कि तंबाकू हो गया, ठीक है, शुगर केन हो गया, ये सारी किस में आती हैं, नकदी फसलों में आती है, कैश क्रॉप्स में आ जाती हैं। कॉटन हो गया, ठीक है। बकरी को निर्धनों की कामधेनु कहा जाता है। आप निर्धनों की बोल सकते हो या आप इसको बोल सकते हो गरीबी, गरीबों की गाय जो है वो बकरी को बोला जाता है, ठीक है।
मुर्गी के अंडे का खोल कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। जो अंडा होता है ना, उसका जो ऊपरी पार्ट होता है जो आपको दिखता है वाइट वाइट कलर का ना, ऊपर का जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, किसका बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का, ठीक है। जलीय उत्पादन जैसे प्राण, श्रिम्प, कृत्रिम मोती, मछली आदि का नियंत्रित स्थितियों के अंतर्गत कृषि करना एक्वाकल्चर कहलाता है। एक्वाकल्चर क्या कहलाता है कि जलीय उत्पादन, दैट मीन्स हम लोग पानी में हम क्या कर रहे हैं, हमारे वाटर में एक्वाकल्चर कर रहे हैं, ठीक है। एक्वाकल्चर मतलब वाटर में हम लोग करना, वाटर में क्या करते हैं हम लोग, मछली का उत्पादन करते हैं, उसे हम एक्वाकल्चर बोल देते हैं। एक हाइड्रोपोनिक्स होता है तो हम उसमें खेती करते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, मछलियों का उत्पादन करते हैं पानी में, उसे हम एक्वाकल्चर कह देते हैं, नियंत्रित स्थितियों के अंतर्गत, ठीक है। अब सेरिकल्चर क्या होता है, रेशम के उत्पादन के लिए जो रेशमी कीड़ों को पालना, मतलब कि जो हम लोग ठीक है, सिल्क के उत्पादन के लिए हम लोग जो रेशमी कीड़ों को पालते हैं, है ना, सिल्क वॉर्म को पालते हैं, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, सेरिकल्चर कह देते हैं। पूरे विश्व में मधुमक्खी एकमात्र ऐसा कीट है जिसके उत्पादित भोजन को मनुष्य के द्वारा आहार रूप में ग्रहण किया जाता है। तो वही है कि सबसे जो पूरे विश्व में मधुमक्खी जो है, हनी बी, ठीक है, उसका जो उत्पादित भोजन होता है वो मनुष्य क्या करता है, आहार के रूप में। दैट मीन्स क्या हो गया, जो शहद, ठीक है, उसको बोला गया इधर पे। मधुमक्खी की भाषा बी डांस की खोज जो होती है, जो वो बी डांस करती है, मतलब है ना, वो उन लोग बी डांस क्या होता है, वो एक डांस करती है अपनी भाषा को ट्रांसफ़र करने के लिए, उसकी जो खोज है उसको सबसे पहले खोज के लिए जो प्रोफेसर कार्ल वॉन फ्रिश को नोबेल पुरस्कार मिला था। अब ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत किसने की थी, वर्गीस कुरियन ने की थी। जो वर्गीस कुरियन है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन को फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। ऑपरेशन फ्लड जो है वो दूध से संबंधित है, मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड है, ठीक है। दूध एक कोलाइडल पदार्थ है जिसका सफ़ेद रंग केसीन नामक प्रोटीन के कारण होता है। आप देखोगे जो दूध होता है वो किसके कारण से सफ़ेद होता है, केसीन प्रोटीन के कारण ये सफ़ेद होता है। अब हमने आपको इसमें जो क्वेश्चंस आते हैं, अब हमारे यहाँ से आते हैं लीनियन क्वेश्चन, तो आपने देखा होगा, अभी मैंने आपको बताया कि बकरी के रूप में जाना जाता है, तो इसे हम गरीब आदमी की गाय कहते हैं। अब बोले कि गरीब आदमी का मोबाइल बैंक कौन है, तो वो है भेड़, ठीक है, शीप। अब बात करेंगे भेड़ बकरी है, जबकि बकरी क्या करती है, ब्राउज़र करती है, ब्राउजिंग करती है, ठीक है। कौन सी भेड़ की नस्ल पेल्ट उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो वो है ताशकंद। ओके, देखिए बकरी की जो नस्ल जो चवान, ठीक है, चवान और क्या हो जाएगा, गुणवत्ता वाली त्वचा, प्रजनन क्षमता के लिए प्रसिद्ध, जो सबसे बकरी, ठीक है, बकरी का बात आया तो सबसे पहले तो हम बकरी पे जाएंगे, गोट, ठीक है। गोट का जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है कैपरा हिरकस, ठीक है। क्या होता है, कैपरा हिरकस।
साइंटिफिक नेम भी हमें इसका पता होना चाहिए। तो अब इनमें से बोल रहे हैं कि आपको ऑप्शन दे देगा कि उनमें से की कौन सी ब्रीड है जो उच्च गुणवत्ता वाली त्वचा प्रजनन वृद्धि के लिए प्रसिद्ध है, तो वो हो जाएगी ब्लैक बंगाल। ब्लैक बंगाल जो होती है, तो ब्लैक बंगाल क्या होती है, उसकी बॉडी साइज में वो ड्वार्फ होती है, मतलब कि उसकी हाइट जो होती है वो छोटी होती है। उसमें स्किन जो होती है वो बहुत शू मेकिंग के डिमांड के लिए बहुत यूज़ भी होती है इसका। और आप बात कर सको तो हाईएस्ट लैक्टोज सॉरी ये इधर पे बताया गया, ठीक है, इतना है। बकरी की सायन जो नस्ल है उसे हम लोग दूध रानी कहते हैं। दूध रानी मतलब मिल्क क्यून भी बोला जाता है सानी सायन को। बकरी, भारत में बकरी की सबसे लंबी नस्ल कौन सी है? जमुनापारी। कौन सी है? जमुनापारी। इसका जो ओरिजिन है ना वो उसका यूपी, यूपी इसका ओरिजिन है जमुनापारी का। और इसके जो बोथ सेक्सेस होते हैं, मेल और फीमेल दोनों में बियर्ड प्रेजेंट होते हैं। अब बात करें कि गाय का जो दूध होता है, आपने मोस्टली देखा होगा गाय का जो दूध होता है हल्का सा पीला कलर का एक क्रीम रंग का होता है, वो कैरोटीन के कारण होता है। जबकि भैंस में क्या होता है, भैंस का जो दूध होता है उसमें सफ़ेद रंग का होता है, क्या होता है उसमें केसीन पाया जाता है। और जो बफेलो का दूध होता है ना उसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लैक्टोज परसेंट भी इसमें पाया जाता है। दूध के कार्बोहाइड्रेट या चीनी घटक है, तो जो दूध में कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, लैक्टोज पाई जाती है। अब लैक्टोज सबसे ज़्यादा किस में होती है, बफेलो में, ठीक है। दूध में वसा के ग्लोब्यूल्स किसके रूप में होते हैं, पायसन के रूप में होते हैं। फिर है कि दूध में प्रोटीन जो मौजूद होता है वो कोलाइडल के रूप में होता है, कोलाइडल फॉर्म में होता है। ओके, मुर्रा भैंस में पहले बछड़े की उम्र क्या है? सबसे पहले तो मुर्रा, मुर्रा का जो ओरिजिन है वो है आपका रोहतक हिसार हरियाणा, ठीक है, रोहतक हिसार और हरियाणा है। उसके बाद इसमें जो बफर परसेंट पाया जाता है वो सेवन परसेंट पाया जाता है, ठीक है। उसके इसके जो पहले पूछा गया age of first calving, A F C भी बोलते हैं हम इसको, है ना इंग्लिश में। एज ऑफ फर्स्ट काविंग क्या होता है, पहले बछड़े की जो उम्र होती है वो होती है चालीस से बयालीस महीने होती है। दूध किसका घटिया सोर्स है? विटामिन सी और आयरन का सबसे घटिया स्रोत बोल सकते हैं। दूध कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम फास्फोरस, इसके उत्कृष्ट स्रोत का समृद्ध सोर्स है विटामिन ए का, ठीक है। फिर है साइलेज मेकिंग के लिए जो सबसे अच्छी फसल है वो कौन सी है, मक्का है। यदि नमी की प्रतिशत नीचे है तो उसे संग्रह करते हैं सिक्सटीन परसेंट, नमी कम है, ठीक है, तो सिक्सटीन परसेंट के नीचे उसको संग्रह किया जाता है। अब बात करें जो दूध के let down होता है, let down मतलब कि जो आ, हम लोग दूध निकालते हैं गाय का भैंस का, तो उसके let down के लिए जो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है। और जो ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है ना वो क्या करता है, विभाजन के समय जो गाय में जो हार्मोन होता है ना गर्भाशय के संकुचन के कारण बनता है। और भ्रूण के निष्कासन के लिए ऑक्सीटोसिन क्या करता है, जब आ, उसका क्या करते हैं, भ्रूण का निष्कासन हो रहा होता है, भ्रूण निकल रहा होता है डिलीवरी के टाइम पे, उसको क्या कर देता है, मदद करता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन ही, उसके संकुचन का भी कारण ये बनता है। कृत्रिम योनि का जो तापमान है वो होता है फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस होता है।
विश्व दुग्ध उत्पादन, ठीक है, दुग्ध उत्पादन, भैंस ऊन प्रोडक्शन, ऊन उत्पादन, पशु उत्पादन में किस देश को सर्वप्रथम स्थान दिया है? तो वो है भारत को। भारत में ऊन का अधिकतम उत्पादन गुजरात में होता है, ठीक, सॉरी, ओके। तो ये बात करेंगे जुगाली करने वाले के उदाहरण में चार कक्ष होते हैं, मवेशी, भेड़, बकरी और हिरण। अब देखो जुगाली करने वाले जो एक बात बता दें आपको, ठीक है, जो स्टमक होता है इसमें हमने बात आ गई तो मैं आपको बता दूं, जो कैटल होते हैं ना, ठीक है, तो उनमें जो स्टमक होता है उसके फोर कंपार्टमेंट होते हैं। कितने होते हैं? फोर कंपार्टमेंट होते हैं। एक होता है रुमेन, ठीक है, क्या होता है? रुमेन। एक दूसरा होता है रेटिकुलम, क्या होता है? रेटिकुलम। तीसरा होता है ओमेसम और फोर्थ होता है एबोमेसम, क्या होता है? एबोमेसम होता है, ठीक है। तो इसके बाद हम बात करें जो रोम, इसके जो जुगाली करने वाले के उदाहरण आपको बताएं, तीन कक्षीय रोमेन, जिनके पास तीन कक्षीय है वो होता है ऊँट। और सबसे ज़्यादा आपको बात करें जुगाली करने वाले पेट का सबसे बड़ा जो होता है उसको हम क्या बोल देते हैं, जो रोमेन होता है वो सबसे बड़ा आप बोल सकते हो कि कंपार्टमेंट होता है इसका, ठीक है। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि इसका कंपार्टमेंट बड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे भारत में मुर्गी पालन की अधिकतम जनसंख्या कहाँ पे है, तो आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा मुर्गी का पालन किया जाता है। तो अब बात करें मुर्गी, ठीक है, तो हैन का जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है गैलस डोमेस्टिका। और सबसे ज़्यादा ये कहाँ मिलेगी आपको देखने में, प्रोडक्शन होता है ये होता है आंध्र प्रदेश में, या आपको इधर पे इसकी जनसंख्या देखने मिलती है। अब मछली उत्पादन राज्य बोल दें तो ये तो वेस्ट बंगाल है, ठीक है। समुद्री मछली, अब बात कर देखो इधर ही पे क्वेश्चन इतने सारे बन गए कि मुर्गी पालन के लिए आंध्र प्रदेश, मछली उत्पादन के लिए पश्चिम बंगाल और समुद्री मछली उत्पादन के लिए गुजरात, ठीक है। फिर बात करेंगे जिसमें 18% से ज़्यादा कच्चे फाइबर होते हैं, रॉ फाइबर्स हैं, और कुल पाचन योग्य पोषक तत्व टी डी एन, ठीक है, और की मात्रा कितनी होती है, 60% से कम होती है, तो हम उससे क्या बोल देते हैं, चारा, फॉडर बोल देते हैं। अब बात करें कि इसमें उल्टा कर दे, यदि बोल दे कि जिसमें 60% से अधिक टी डी एन है और क्रूड फाइबर 18% से कम है, उल्टा कर दे तो इसको हम बोल देते हैं कंसनट्रेटेड, ठीक है, कंसनट्रेटेड बोल देंगे, तो इसको हम बोल देते हैं कंसनट्रेटेड, ठीक है, कंसनट्रेटेड आप बोल सकते हो फूड या। नेक्स्ट है मुर्गी में फटा पैर की जो कमी के कारण होती है वो किसके कारण होती है, वो बायोटीन की कमी हो जाती है तो उसका फटा पैर आपको होता है, दिखाई देता है। विषाक्तता के कारण देवनाला और क्षार रोग होते हैं, सेलेनियम। फिर पागल चिक जो रोग होता है ना, किसकी कमी से होता है, विटामिन ई की कमी से होता है। अब बात करें कि जो रुमेन है, ठीक है, रुमेन जो कंपार्टमेंट है जानवर के, उसमें यदि किसके संग्रह, जब गैसों का संग्रह हो जाता है इधर पे तो क्या हो जाता है, उसको हम क्या कह देते हैं, और सूजन हो जाती है। रुमेन में गैसों का संग्रह हुआ, वो सूजन आ गई, उसको हम लोग क्या कह देते हैं, ब्लॉट बोल देते हैं। क्या बोलते हैं हम, ब्लॉट बोल देते हैं।
पोल्ट्री कारणों में मैग्नीज की कमी को क्या बोलेंगे हम? पैरोसिस, ठीक है। फिर बोल रहे हैं पैराकेरोटिसिस की कमी के कारण होता है, किसकी कमी के कारण होता है? जिंक की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट है कि वह रोग जिसमें पशु मर जाता है या मृत या कमजोर बच्चे को जन्म देता है उसको जानते हैं हम लोग ब्रूसिलोसिस के नाम से से जाना जाता है। मवेशी की बीमारी जो मनुष्य को बताएगी वो बिसरिया है, ठीक है। गाय में होने वाला जो दूध मिल्क फीवर होता है वो कैल्शियम की कमी के कारण क्या हो जाता है? मिल्क फीवर गाय में होता है। पिका रोग किस कमी खनिज की कमी के कारण होता है? फास्फोरस के कारण होता है। नेक्स्ट है कि चिकन में कर्ल किया हुआ पैरालिसिस किसकी कमी के कारण होता है? वो होता है आयरन की कमी के कारण। देखो आपको इधर पे ही क्वेश्चंस दे दिए गए हैं कि पिका रोग की खनिज की कमी के कारण फास्फोरस, अब पैरालिसिस जो होता है वो आयरन की कमी से हो जाता है। नेक्स्ट है युवा बछड़ों में घातक सेप्टिसीमिया को रोकने का सबसे अच्छा तरीका यह सुनिश्चित करना है कि उन्हें मिलता है कोलेस्ट्रम, ठीक है। नेक्स्ट है, अब देखिए नवजात शिशु के जो बछड़े होते हैं उनसे डिस्क निकाल देना किस उम्र पे निकाल देते हैं हम लोग? चार से दस दिन के अंदर पे उसको निकाल देते हैं। वीर्य जमने के लिए सबसे अधिक उत्पाद इस्तेमाल किया जाने वाला क्रायो प्रोटेक्टेंट जो है वो है ग्लिसरॉल है। नेक्स्ट है जो दूध का तैयार हौसले में जो तैयार दूध का पीएच होता है ना वो 6.5 से 6.67 होता है, ठीक है। इसको याद रखिएगा, जो मिल्क का पीएच होता है वो 6.5 से 6.7 ही होता है इनके बीच में। दूध में मौजूद प्रोटीन का लगभग 80% जो भाग होता है वो केसीन से बना होता है। अब जब केसीन प्रोटीन है तो दूध का रंग कैसा हो जाएगा? सफ़ेद हो जाता है। मांस उत्पादन के लिए, ठीक है, अब बात करेंगे पोल्ट्री की नस्ल ब्रायलर जो है उद्देश्य के लिए उत्कृष्ट है, ठीक है, मोसेब जन वाले बाद संगीत के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है कम मवेशी समूह बोस प्रसाद। ओके, जिस प्रोटीन को पचाया नहीं जा सकता वो कौन सा है? इलास्टिन। पोल्ट्री का केवल आवश्यक फैटी एसिड है, क्या है? लिनोलिक एसिड जो है वो आवश्यक फैटी एसिड है। अब बात करें त्वचा, ठीक है, और संयोजी ऊतकों का प्रमुख जो प्रोटीन होता है वो कौन सा होता है? कोलेजन है। हार्मोन जो गर्भावस्था के रखरखाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो हार्मोन जो कि क्या करता है, जो जब आ, कैटल हो गया, गाय बछड़े हो, गाय हो गए, ठीक है, तो जब वो गर्भावस्था की रे, रे उसमें स्टेज में होते हैं तो हार्मोन क्या करता है, प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका उसको निभाता है, ठीक है। पशु प्रोटीन कारक के रूप में जाना जाता है, कौन सा होगा वो? वो है कोबालमिन। विटामिन बी ट्वेल्व का नाम जो है वो है कोबालमिन। प्रोटीन जो पानी में घुलनशील है और गर्मी जमावट है वो है एल्ब्यूमिन।
नेक्स्ट है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज को हम क्या बोल देते हैं, माल्टोज बोलते हैं। ग्लूकोज और फ्रक्टोज होगा उसको हम बोल देंगे सुक्रोज। ग्लूकोज और ग्लूकोज और गैलेक्टोज होगा उसको हम बोल देंगे लैक्टोज। क्या बोल देंगे हम उसको, लैक्टोज। दूध चीनी है, डायसेकेराइड है, क्या है वो, डायसेकेराइड है। वसा का ऑक्सीकरण किसे कहा जाता है, बीटा ऑक्सीकरण को कहा जाता है। अंडे की गुणवत्ता से आंका जा सकता है, कैंडलिंग को हम क्या करते हैं, अंडे की गुणवत्ता से हम इसको जांच सकते हैं। बोबिन फास्फेट की निगरानी के रूप में इस्तेमाल क्या क्या किया जाता है, दूध का पाश्चराइजेशन। परीक्षण का उपयोग यह पता लगाने के लिए किया जाता है कि कौन से परीक्षण का उपयोग, ठीक है, बेरियम क्लोराइड्स का यूज़ हम क्या करते हैं कि जानवर है वो गर्भवती है, वो प्रेग्नेंट है या नहीं है। डी हॉर्निंग, डी हॉर्निंग क्या कहते हैं, जो बछड़े होते हैं ना उसको क्या कर देते हैं हम लोग, आठ से दस दिन की उम्र में जब वो रहते हैं उसको हॉर्न को निकाल दिया जाता है, मतलब उनके सींग को निकाल देते हैं, उसे हम क्या कह देते हैं, डी हॉर्निंग। उसकी प्रक्रिया को लागू करने से पूरा हो जाता है। हम लोग क्या करते हैं, कास्टिक पोटास, उसको हम लोग फिजिकल भी कर सकते हैं, मैकेनिकल भी कर सकते हैं और केमिकल भी यूज़ करके कर सकते हैं। तो ये क्या करते हैं, केमिकल का यूज़ करते हैं कास्टिक पोटास का, उससे क्या करते हैं, डी हॉर्निंग की प्रोसेस की जाती है। पीएफ मानक के अनुसार वांछित स्तर तक वसा और एसएनएफ जो प्रतिशत का समायोजन होता है वो क्या होता है, मानकीकरण होता है। अब बात करें मुर्गी की नस्ल जो खेल लड़ने के लिए प्रसिद्ध है, मतलब कि खेल लड़ने मतलब इसे बोल सकते हैं ना असील, ठीक है। असील क्या है, जो एंटरटेनमेंट के लिए भी इसको हम इस नस्ल को जानते हैं। अब ये जो है, ठीक है, असील जो है वो और जो ये जो असील नस्ल है ना इसकी, तो इसका जो ब्रीड होती है इनकी वो हाईएस्ट वेट होती है। किस एज पे, सिक्स वीक्स के से इसका जो वेट होता है वो हाईएस्ट भी होता है, ठीक है। और जो गेम टाइप है इसको हम लोग एंटरटेनमेंट के लिए भी जाना जाता है असील को, ठीक है। आ, फिर जानवरों की उम्र का अंदाज़ा हम इस किससे लगा सकते हैं, उसकी दांतों की संख्या से, उसके सींग के छल्ले से हम क्या कर सकते हैं, उसकी उम्र का अंदाज़ा हम इसे लगा सकते हैं। मांस के लिए जो सबसे प्रसिद्ध छोटी बकरी है मतलब ब्लैक बंगाल। अब मैंने आपको बताया कि जो ब्लैक बंगाल है वो साइज़ में क्या होती है, ड्वार्फ होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है वो अमीनो एसिड युक्त सल्फर है, इसमें कौन सा है, सिस्टीन, सिस्टीन, सिस्टाइन और मिथियोनिन जो है अमीनो एसिड युक्त ये सल्फर है। विटामिन युक्त जो सल्फर है वो कौन से है, थायमिन और बायोटीन। जो सामान्य एस्टर साइकिल की जो लेंथ होती है वो कितनी होती है, नाइनटीन टू ट्वेंटी टू डेज़ की होती है। उम्र के बाद ब्रायलर की जो विकास दर होती है वो कितने दस हफ्ते के बाद क्या हो जाती है, घट जाती है, ठीक है।
एक गाय को गर्भावस्था के बाद राशन दिया जाना चाहिए सात माह, ठीक है। एक अंडे का औसत उपजाऊ जो जीवन होता है वो बारह से चौदह घंटे तक का होता है। भेड़ और बकरी का उत्पादक जीवन क्या होता है? भेड़ और बकरी का जो उत्पादन जीवन होता है वो कितना, चार से पाँच साल तक का होता है, ठीक है। नेक्स्ट है भैंस की मेहसाणा जो नस्ल है कि उसकी लंबी स्तनपान अवधि जो होती है वो तीन सौ पच्चीस दिन की होती है। कितनी होती है? तीन सौ पच्चीस दिन की। और नेक्स्ट जो है वो विश्व की गाय की नस्ल की बात करें तो वो है जर्सी, तीन सौ पैंसठ दिन का होता है। अंडा उत्पादन मुर्गी पालन में शुरू होता है, कब से शुरू हो जाता है? अठारह से बीस हफ्ते में शुरू हो जाता है। भेड़ों में प्रजनन के लिए आयु प्राप्त करने के बाद एक रम का उपयोग किया जाता है, राम का अठारह महीने में। अब राम क्या होता है, ठीक है, एडल्ट मेल को हम क्या बोलते हैं? राम बोलते हैं। और हम फीमेल की बात करें, एडल्ट फीमेल की, तो उसे हम बोलते हैं यू बोलते हैं, ठीक है। घी बनाने के दौरान मक्खन पूरी तरीके से कितने डिग्री सेल्सियस टन पर पिघलता है? वो सिक्सटी फोर डिग्री सेल्सियस पे आ, मक्खन पूरी तरह से क्या होता है, वो पिघलता है। मीजोफिलिक बैक्टीरिया कब बढ़ता है? यदि मीजोफिलिक बैक्टीरिया की बात करें तो वो बीस से चालीस डिग्री सेल्सियस पे वो क्या हो जाता है, उसकी ग्रोथ होने स्टार्ट हो जाती है, वो मल्टीप्लिकेशन करना चालू कर देता है। दूध देने का सबसे अच्छा तरीका है फिस्टिंग मेथड। पूरा हाथ के क्या करते हैं, फिस्टिंग मेथड बहुत अच्छा तरीका है। दूध का क्वथनांक क्या है? One hundred nine point one seven degree Celsius इसका क्वथनांक होता है। प्रोटीन पर शुद्ध आवेश हे पर गर्म करने पर फोर पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस है। अब यूरिया का यूज़ हम लोग राशन के लिए भी करते हैं। यूरिया का यूज़ जो है हम लोग राशन के लिए भी करते हैं। तो इसको जो यूरिया है उसको हम कितने परसेंट तक राशन में सुरक्षित रूप से किया जा सकता है, वो है टेन परसेंट। यूरिया उपचार द्वारा भूसे के सूखे पदार्थ का सेवन किया जा सकता है थर्टी परसेंट तक। यूरिया उपचारित भूसे का उपयोग यूरिया आवेदन के कितने दिनों के लिए किया जाता है? इक्कीस दिनों के लिए किया जाता है। नीचे बछड़ों छः महीने उम्र के यूरिया उपचारित भूसे से नहीं खिलाया जाना चाहिए, ठीक है। उपचारित भूसे से नहीं खिलाना चाहिए यूरिया, ठीक है। यदि हम कुछ भूसा खिला रहे हैं, छः महीने के बछड़े हैं, तो यदि छः महीने से नीचे बछड़े हैं तो हमको उन, उनको यूरिया मिला के उसको नहीं देना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है रुग्रेन की गुणवत्ता में सुधार के लिए यूरिया के घोल का छिड़काव चार किलो यूरिया से सौ किलोग्राम पुआल की दर से किया जाता है। अब सबसे हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात करेंगे कि जो गाय की सबसे अच्छी नस्ल है वो कौन सी है? साहीवाल है। अब साहीवाल की हम बात करें तो जो साहीवाल है उसे हम लोला, मोंटगोमरी, लंबी बार, मुल्तानी, तेली के नाम से भी जानते हैं। ये जो इसका ओरिजिन है वो मोंटगोमरी जो डिस्ट्रिक्ट है कहाँ का, अभी पाकिस्तान में है, वहाँ का ये इसका ओरिजिन है। और इसको सबसे अच्छी ये जो ब्रीड होती है ना उसकी जो लूज स्किन के कारण इसको हम लोला भी बोलते हैं। और गाय की सबसे बेस्ट नस्ल इसको माना जाता है, बेस्ट इंडिजीनियस ब्रीड इसे बोला जाता है।
इंडिजीनियस मतलब देसी, ठीक है, इसमें आप ध्यान रखिएगा। मुख्य रूप से शारीरिक काम के लिए उपयोग किए जाने वाले मवेशियों की नस्लों को कहा जाता है प्रारूप। देखिए अब हम बात करें शारीरिक रूप से काम करने वाली, अब हम आप इसमें बात करें तो जो गाय की नस्ल होती है ना, उनको तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया कैटल्स की उनके यूटिलाइजेशन के बेस में। एक होती है milk milch purpose, milch purpose मतलब होते हैं कि दुधारू पशु हैं। फिर होती हैं ड्रॉट पर्पस, मतलब कि जिनका हम अभी आप बात करो कि शारीरिक काम के लिए उपयोग किया जाता है, भार वाहक भी इनको बोल सकते हैं। डुअल पर्पस होती हैं जो कि आपके आ, क्या कहते हैं बोझा ढोने के भी काम आती हैं और उनके जो फीमेल होती हैं वो मिल्च पर्पस के लिए भी यूज़ होती हैं। तो इनको हम बोल देते हैं इस टाइप में। तो जो मवेशियाँ जो नस्ल शारीरिक काम के लिए उपयोग की जाने वाली होती है वो होती हैं प्रारूप, ठीक है। अब मवेशियों की, मवेशियाँ मतलब ड्रॉट पर्पस, समझिए इसको, ठीक है। तो उसकी जो सर्वश्रेष्ठ नस्ल है वो है अमृत महल। कौन सी है? अमृत महल है। और है कि महाराष्ट्र में मवेशियों की, अब महाराष्ट्र में बात करें तो वो है खिल्लार, ठीक है। नेक्स्ट है भेड़ की भारतीय नस्ल जो सबसे अच्छी दूध का उत्पादन करती है वो है सुनाड़ी। दूध की अधिकतम मात्रा का उत्पादन करने वाली मवेशियों की विदेशी नस्ल, विदेशी नस्ल में बात करें तो हम लोग क्या हो जाते हैं, आपको विदेशी नस्ल में आपकी जो सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन करती है वो है हॉलस्टीन फ्रीजियन, ठीक है। और यदि हम बात करें कि और भी कौन-कौन सी ब्रीड होती हैं जो कि क्या है, एग्जॉटिक ब्रीड बोल सकते हो। एग्जॉटिक ब्रीड that means क्या हो जाती है, जो कि विदेशी नस्ल होती हैं। होल्स्टीन फ्रीजियन हो गई, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन करती है। ब्राउन स्विस हो गई, ठीक है, और रेड डेन हो गई, आयर सायर हो गई, जर्सी हो गई, ये क्या है, ये एग्जॉटिक ब्रीड्स हैं, ठीक है। और इनका जो बॉडी वेट होता है ना, उनका इंडियन ब्रीड से ज़्यादा होता है, ठीक है, ये बात आप इसको ध्यान रखिएगा। भारत की सर्वश्रेष्ठ दोहरी जो उद्देश्य नस्ल है वो कौन सी है, आपकी है हरियाणा। कौन सी है ये? हरियाणा है। अब हरियाणा का जो ओरिजिन प्लेस है वो है रोहतक, हिसार और गुड़गांव के भी, गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट कहाँ का है ये, हरियाणा, ठीक है। ये इसका ओरिजिन इसको मान सकते हो आप लोग। और इसकी बात करें कि दोहरी सर्वश्रेष्ठ नस्ल है, इसकी जो प्रोडक्शन होता है वो 600 से 1000 लीटर तक का है और बेस्ट डुअल पर्पस इसे बोला जाता है। भारत में बकरी की सबसे बड़ी राजसी और डेयरी प्रकार की नस्ल है जमुना पारी। भेड़ों का दोहरा उद्देश्य वाला नस्ल क्या हो गया, मंडिया, ठीक है। भारत भैंस की सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल कौन सी है, मुर्रा, मैंने आपको इसके बारे में भी बताया था। इसमें जो बटर फैट परसेंट पाया जाता है वो है सात परसेंट पाया जाता है। और इसकी बात करें यदि सर्वश्रेष्ठ है ना, तो इसका जो एज ऑफ फर्स्ट काविंग होता है वो बयालीस से पैंतालीस मंथ का होता है। और इसकी जो एवरेज मिल्क यील्ड होती है वो एवरेज की बात करें तो जो six point eight kilo litre per day का इसका मिल्क का प्रोडक्शन होता है, पर डे का सिक्स पॉइंट एट लीटर, ठीक है। फ्राइजवाल होल्स्टीन क्रॉस किया जाता है साहीवाल का, तो फ्राइजवाल हुआ, इसने बोले सबसे अधिक दूध देने वाली नस्ल के ऊपर चौदह लीटर प्रतिदिन के हिसाब से ये दूध देती है फ्राइजवाल, ठीक है।
बकरी जैसी भेड़ है, नेल्लोर जो है वो बकरी जैसी ही भेड़ है, ठीक है। पहला घरेलू जुगाली करने वाला जो जानवर था वो कौन था? बकरा, ठीक है। अब मवेशियों की जो सबसे लंबी स्तनपान अवधि होती है वो होती है गिर की, 365 दिन की होती है। स्टार खिला के लिए जो क्या कहते हैं बकरी की सबसे लोकप्रिय नस्ल है वो कौन सी है? बारबरी। फिर है दुनिया का सबसे लोकप्रिय ऊन की नस्ल कौन सी मानी जाती है? मैरिनो को। ताप सहिष्णुता का तंत्र किसमें नहीं किया जा सकता? वो भैंस में इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं। भारत में भेड़ की सबसे लंबी नस्ल कौन सी है? नेल्लोर है। भारत में भेड़ की सबसे लंबी नस्ल है। ओके, तो हम नेक्स्ट बात करेंगे जो बकरी की नस्ल को जर्सी दुनिया की जर्सी गाय के रूप में जाना जाता है वो कौन सी है? अल्पाइन। अल्पाइन जो है वो एग्जॉटिक ब्रीड है काउ की, ठीक है, सॉरी गोट की, गोट की, ठीक है, इसमें ध्यान दीजिएगा, गोट की जो है एग्जॉटिक ब्रीड है अल्पाइन। और नेक्स्ट हम बात करेंगे भैंस की नस्ल जिसमें तांबे के रंग का शरीर होता है वो कौन सी है? भदावरी। ओके, भदावरी का जो ओरिजिन है वो है आगरा, इटावा डिस्ट्रिक्ट कहाँ का? यूपी का, और ग्वालियर के डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश, ठीक है, इसका ओरिजिन है। और इसका जो कलर होता है ना, आपने देखा कि अभी इसका जो शरीर का रंग होता है वो क्या होता है? तांबे के रंग का शरीर होता है। इसमें जो फैट परसेंट है ना उसका होता है कि six to twelve point five percent इसमें फैट परसेंट पाया जाता है, और सबसे ज़्यादा फैट परसेंट इसी बफेलो की ब्रीड में पाया जाता है भदावरी में। कड़कनाथ जो है मुर्गे की नस्ल का मांस का जो रंग होता है ना कड़कनाथ मुर्गे की, वो होती है काली। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे तो लैक्टोमीटर किस उपकरण को मापने के लिए उपयोग किया जाता है? तो लैक्टोमीटर कौन नहीं जानता भाई, लैक्टोमीटर का जो मेजर हम लोग किसके दूध की शुद्धता को मापने के लिए हम लोग लैक्टोमीटर के यंत्र का यूज़ करते हैं, ठीक है।
ओके, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो जो ऑपरेशन फ्लड जो है किससे संबंधित है? दूध से रिलेटेड है, ठीक है। या हम इसे वाइट रेवोल्यूशन भी बोल, वाइट रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? वो भी मिल्क से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट है अंडे की जर्दी का जो रंग वर्णक के कारण होता है वो किस कारण से होता है? वो जेंथोफिल के कारण से होता है। नेक्स्ट है दूध प्रोटीन के रूप में जाना जाता है। जो दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? वो पाई जाती है केसीन, ठीक है। दूध संश्लेषण के लिए जो जिम्मेदार है हार्मोन उसका है वो है प्रोलैक्टिन। जब गर्मी में जानवर होता है वह चरण कौन सा होता है? जब उसके टाइम पे, ठीक है, हीटिंग पीरियड पे रहता है जब कोई एनिमल, वो उस स्टेज को हम बोल देते हैं पोइस्ट्रस, ठीक है, प्रोइस्ट्रस।
कोलेस्ट्रम हीटिंग पर जमा होता है क्योंकि इसमें अधिक होता है। क्या इसमें अधिक होता है? देखो कोलेस्ट्रम जो होता है, ठीक है, कोलेस्ट्रम आप खीस भी बोल सकते हो, कोलेस्ट्रम हीटिंग करने पे जम जमा हो जाता है। इसमें क्यों हो जाता है? क्योंकि उसमें एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूलिन क्या होता है, ज़्यादा होता है। आइसक्रीम में रन ओवर के समावेश का कारण होता है वायु। मक्खन देने के लिए अन्नों का उपयोग मक्खन में किया जाता है, क्या हो जाएगा? पीला रंग। जानवरों की आंत में पाया जाने वाला पशु मूल विटामिन कौन सा है? वो है विटामिन के। जो जानवरों की आंत में है ना वो पाया जाता है, कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन के। भेड़ में पूंछ को हटाने के रूप में कहा जाता है डॉकिंग। जो भेड़ है, ठीक है, शीप में यदि उसकी टेल को हटा देते उसको हम लोग उस प्रोसेस को किस नाम से जानते हैं? डॉकिंग के नाम से जाने जाता है। महिला में अंडाशय को हटाना, उसको क्या कह देंगे? स्पेइंग। क्या बोल देंगे? स्पेइंग। गैर वर्णित महिलाओं को शुद्ध नस्ल के पुरुषों के लिए कई पीढ़ियों से अधिक के रूप में जाना जाता है, वो है अपर ग्रेडिंग। किसी एक वर्ण का चयन उस समय तक किया जाता है जब तक कि उसे ग्रेडिंग में सुधार ना हो जाए, अग्रानुक्रम विधि, ठीक है। क्या करते हैं, किसी वर्ण का चुनाव हम चयन उस समय तक करते रहते हैं, करते रहते हैं जब तक कि उसकी ग्रेडिंग में क्या नहीं हो, सुधार नहीं हो जाए, तो उसे हम बोल देते हैं अग्रानुक्रम विधि। क्रीम में वैक्यूम पैस्चराइजेशन के रूप में जाना जाता है, वो है बेकरीएशन। बढ़ती हुई डी सामग्री के बढ़ाने के लिए यूवी किरणों में मिलाया जाने वाला दूध कहा जाता है, अधपका दूध बोल देते हैं हम उसको, ठीक है। अ, मक्खन तेल की दूध, ओके नेक्स्ट जो हम बात करेंगे आइसक्रीम में बी आई एस, ठीक है, बी आई एस जो मानक न्यूनतम दूध वसा सामग्री के अनुसार है ट्वेल्व परसेंट है। क्रीम में बात करेंगे तो फैट परसेंट जो क्रीम में बी आई एस जो न्यूनतम फैट सामग्री के अनुसार कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है। डब्ल्यू एम पी, ठीक है, डब्ल्यू एम पी मतलब संपूर्ण दूध पाउडर, ठीक है, होल मिल्क पाउडर जो होती है उसमें फैट परसेंट कितना होता है, उसमें होता है twenty six to twenty eight point five percent इसमें फैट परसेंट प्रेजेंट रहता है। S M P, S M P stands for skimmed milk product sorry powder में जो फैट परसेंट होता है वो होता है ज़ीरो पॉइंट फाइव से ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट तक। श्रीखंड तैयार करने में जो किस दर पर चीनी मिलाई जाती है वो मिलाई जाती है thirty five to forty five percent. Double toned दूध में बसा परसेंट कितना होता है, one point five percent. Double toned milk में क्या होता है, फैट परसेंट प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है डबल टोन्ड दूध में एस एन एफ जो सॉलिड नॉट फैट है वो नाइन परसेंट प्रेजेंट होता है। मानकीकृत दूध में जो फैट है और एस एन एफ है वो कितना होता है, सॉलिड नॉट फैट।
फैट 4.85% होता है और जो एस एन एफ होता है वो होता है 8.5% होता है। बैक्टोफिगेशन में दूध में कौन से प्रतिशत बैक्टीरिया को हटा दिया जाता है, कितने परसेंट? तो वो 99%। गाय के कोलेस्ट्रॉल में प्रोटीन सामग्री कितनी पाई जाती है? 17.8% तक पाई जाती है। भैंस के कोलेस्ट्रॉल में प्रोटीन सामग्री है 21.4% तक है। गाय के दूध में ठोस वसा, अ, के लिए न्यून कानूनी मानक कितना है? 8.5% है। भारत में कुल दूध उत्पादन में मतलब भैंस की जिम्मेदारी, अब बात करें कि जो बफेलो है ना, उनका हमारे देश में कितना दूध उत्पादन होता है, इज़ ग्रेटर देन 50% तक होता है। दुनिया में मेरिनो ऊन का, जो मेरिनो ऊन है उसका हिस्सा पार्ट क्या है, उसमें 80% है। इसके मिल्क पाउडर जो होते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट कितने परसेंट होता है, 51.0% होता है। इसमें आपको सिर्फ प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट का परसेंट भी पता होना चाहिए। खोआ में प्रोटीन की मात्रा 18.5% तक प्रेजेंट होती है। फिर है इसमें मवेशी के मांस का जैविक मूल्य है वो कितना है, 75% है। वहीं हम लोग भैंस के मांस का बात करें तो भैंस का जो ठीक है उसका हो जाएगा 65%। वहीं हम बात करें कि यदि हम, अ, कह दें कि मीट ऑफ कैटल और बफेलो के मीट को हम क्या कह देते हैं, बीफ बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद मक्खन के जैविक मूल्य में सबसे अधिक होता है, कितना है ये, 82%। ऊन में नाइट्रोजन परसेंट प्रेजेंट रहता है 16 टू 17%। ये सिर्फ डाटा है, आपको डाटा याद करना ज़रूरी है इस पे ना। विशिष्ट गर्मी तो 0.938 15 डिग्री सेल्सियस पर कैलोरी होती है, ठीक है। फिर विशिष्ट ऊष्मा 0.930 40, ठीक है, डिग्री सेल्सियस पर कैलोरी। फिर विशिष्ट ताप, ठीक है, तो ये भी 0.920 20 डिग्री सेल्सियस पर कैलोरी। फिर दूध के बसा का ऊर्जा मान कितना होता है, दूध के जो बसा का ऊर्जा मान होता है वो 9.3 किलो कैलोरी पर ग्राम होता है। दूध प्रोटीन का ऊर्जा मूल्य क्या है, 4.1 किलोग्राम किलो कैलोरी पर ग्राम है। ऐसे ही दुग्ध चून-, चीनी का ऊर्जा, अ, मूल्य कितना है, 41 किलो कैलोरी पर ग्राम है, ठीक है। दूध लगभग, अ, कितने से कितने चि-, चिपचिपा होता है, वो होता है 1.5 से 1.7। ओके, एक बीटा का मोल कै-, mole carotene is equal to कितना होता है, 2 मोल इन बिट ए, ठीक है, 1 इन 1 बिट ए। नेक्स्ट है अल्फा का एक मकसद प्रोटीन जो होता है एक मोल, अ, इज 1 बीटा का होता है, ठीक है।
केसीन पीएच में दूध का अवक्षेपित होता है, कितना होता है? 4.6 पे। N D D B, N D D B national dairy development board कहाँ पे लोकेटेड है? ये है हरियाणा में, ठीक है। तो ये जो है आनंद द्वारा, आनंद की बात करें, उसके द्वारा जो दूध की मूल्य नीति दो धुरी है वो बसा और मतलब फैट और एस एन एफ है, सॉलिड नॉट फैट, ठीक है। छोटे फाइबर को लंबे समय से हटाने को कहा जाता है, उसको हम बोलेंगे कंघी। क्या बोलेंगे? कंघी। गाय का दूध कितने प्रतिशत खोआ मिलता है हमको? गाय के दूध से 17 टू 19% तक हमको क्या मिलता है? खोआ मिलता है। जबकि भैंस के दूध से हमको खोआ कितना मिलता है? 21 से 33% मिलता है। फिर यदि हम बात करें जो गाय के दूध का खोआ बनता है उसमें फैट परसेंट जो रहता है वो 25.7% होता है। यही हम बात करें कि भैंस के दूध में जो प्रोटीन हाँ फैट होता है वो 37.1% होता है। तो जो भैंस के दूध में जो फैट परसेंट होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। नेक्स्ट है दही में अम्लता प्रतिशत लगभग कितना होता है? 0.7 से 1% अम्लता इस पर होती है। स्टीयर एक कास्टेड पुरुष है, क्या है? पशु। क्या हो, क्या ये पशु है। फिर मवेशी का मांस क्या हो जाता है? बीफ। मतलब कि हम बता रहे हैं, आपको बताया था कि कैटल का जो मीट होता है उसे हम क्या बोलते हैं? बीफ बोलते हैं। और बछड़े के मीट को हम बोलते थे व्हील। नेक्स्ट है टीजर वेल का उपयोग मुख्य रूप से किसके लिए किया जाता है? गर्मी का पता लगाने के लिए करते हैं। पाश्चराइजेशन में माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस को माना जाता है सूचकांक जीव। पुनर्नवीनीकरण दूध किससे तैयार किया जाता है? एस एम पी, ठीक है, मक्खन तेल और पानी से इसे तैयार करते हैं। दूध का जो नमकीन स्वाद होता है वो किसके कारण होता है? कम लैक्टोज और हाई क्लोराइड सामग्री के कारण इस पर दूध का जो नमकीन स्वाद होता है वो इसलिए होता है क्योंकि उसमें लैक्टोज जो होता है वो कम होता है और उच्च क्लोराइड सामग्री होती है। दूध उत्पादों में वांछनीय स्वाद किसके कारण होता है? जो वांछनीय अलग अलग तरीके का जो स्वाद हो जाता है ना, तो वो वांछनीय स्वाद डाइसेटाइल यौगिक के कारण होता है। बड़े वसा ग्लोब्यूल्स को छोटे वसा ग्लोब्यूल मतलब कि दो माइक्रोन से कम जो होते हैं परिवर्तित किया जाता है एक रूपता में। दही में स्टार्टर कल्चर है, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस है, ठीक है। लैक्टोबैसिलस बल्गेरी बल्गेरिकस एंड स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस जीवाणु संस्कृतियों का उपयोग किया जाता है वो है दही में। केसीन किस रूप में मौजूद होता है? कैल्शियम फॉस्फेट का उत्सर्जन करते हैं, ठीक है। दूध का स्वाद कैसा होता है? थोड़ा मीठा होता है, ठीक है। अंडे का जो खोल बना होता है वो कैल्शियम का ही बना, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक है। ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ होता है, काको थ्री दिया है, मतलब कैल्शियम कार्बोनेट का ये जो अंडे की जो बाहरी जो वाइटिस रहता है वो बना होता है, ठीक है। बकरी की खाल से तैयार महीन चमड़ा है कौन सा? मोरक्को का। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड किसमें स्थित है? मतलब कि जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है वो आनंद गुजरात में स्थित है, ठीक है।
ठीक, उसके बाद हम बात करेंगे केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, ये है मखदूम मथुरा यूपी में स्थित है। मवेशियों पर अखिल भारतीय समन्वय अनुसंधान परियोजना किस वर्ष में शुरू की गई थी? तो वो की गई थी उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर में। भैंस पर केंद्रीय अनुसंधान संस्थान हिसार में है। उच्च सुरक्षा पशु रोग प्रयोगशाला कहाँ पे स्थित है? भोपाल मध्य प्रदेश में स्टैब्लिश है। कुक्कुट उत्पादन और प्रबंधन के लिए केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान किसमें स्थित है? हसारगट्टा में स्थित है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय पशुधन पुनर्वसन संस्थान किसमें स्थित है? वो है नैरोबी में। केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान वो है अविका नगर राजस्थान में। फिर हम बात करेंगे पशुपालन से रिलेटेड कुछ, ठीक है, आपका इंडेक्स जो वन है आप इस पर बात करेंगे। तो एनिमल्स, इससे भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो एनिमल्स की बात करें, यहाँ पे एनिमल्स के नेम दिए हैं और दर पर मिनट दिया है, ठीक है, श्वसन का और नाड़ी का, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं कि जो गाय का दिया है, गाय का जो श्वसन है, रेस्पिरेशन है, तो बारह से छियालीस सोलह दर पर मिनट होता है, जबकि हम बात करें नाड़ी पैंतालीस से पचपन दर पर मिनट होता है। इसका जो टेम्परेचर होता है, शरीर का तापमान हम बात करें यदि डिग्री सेल्सियस में, ठीक है, तो उसका होता है thirty eight point five degree Celsius, और यदि हम फ़ारेनहाइट पे बात करें तो उसका होता है one hundred one point five degree Fahrenheit. फिर ऐसे ही भैंस की बात करेंगे तो इसका जो रेस्पिरेशन रेट होता है वो होता है ट्वेल्व टू सिक्सटीन, सेम होता है इसके, और नाड़ी का भी सेम होता है। इसका जो टेम्परेचर है वो thirty seven point five degree Celsius, that means hundred degree Fahrenheit होता है। गोट की बात करें तो बारह से बीस रेट पर मिनट होता है, सत्तर से अस्सी पर मिनट नाड़ी होती है। Thirty nine point one degree Celsius क्या होता है, इसका टेम्परेचर होता है, one hundred two point five degree Fahrenheit पे होता है। भेड़ की बात करें तो ठीक है, भेड़ का भी आप देख रहे हो, यहाँ पे आप देख सकते हो टेबल आपको दी गई है। उसके बाद यदि आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा आप ध्यान दीजिएगा, सबसे ज़्यादा होता है मुर्गी का टेम्परेचर, तो सबसे ज़्यादा मुर्गी का टेम्परेचर है तो देखिएगा कितना होता है इसका, forty one point seven degree Celsius. और इसका यदि हम फ़ारेनहाइट पे बात करें तो वन हंड्रेड फाइव से वन हंड्रेड सेवन डिग्री फ़ारेनहाइट इसका टेम्परेचर होता है। फिर ऊँट की बात करें, सबसे कम इसमें आपको दे रहा है तो यहाँ पे ऊँट का है, है ना। उससे कम की बात करें तो यदि उससे और कम की बात करें, उससे थोड़ा ज़्यादा की, तो वो होता है भैंस का टेम्परेचर। तो आप इसको भी ध्यान दीजिएगा, जिसका ज़्यादा है उसको और जिसका कम है उसे।
नेक्स्ट है एनिमल के नेम दिए हैं आपको, यौवन मतलब मंथ्स दिए हैं, ऑस्ट्रस साइकिल दिया है और गर्मी की अवधि हीटिंग पीरियड दिया है। तो जो गाय है, ठीक है, गाय का जो यौवन होता है, मंथ्स होता है, वो thirty two forty two months होते हैं। और ऑस्ट्रस साइकिल जो होता है इसका वो होता है ट्वेंटी वन डेज़ का होता है। और हीटिंग पीरियड जब वो हीटिंग में कितने टाइम के लिए होती है, वो होती है अठारह घंटे के लिए। भैंस जो है इसका यौवन होता है thirty two forty two months का और ऑयस्टर साइकिल होता है यहाँ पे ट्वेंटी वन डेज़ का और चौबीस घंटे का हीटिंग पीरियड होता है। बकरे की बात करें तो आठ से दस मंथ का होता है। ऑयस्टर साइकिल की बात करें तो अट्ठारह से इक्कीस दिन का और दो से तीन दिन की इसमें हीटिंग पीरियड होती है। भेड़ में बात करें तो नौ से चौदह मंथ का होता है ऑयस्टर साइकिल पंद्रह से अठारह दिन का और एक से तीन दिन की इसमें हीटिंग पीरियड प्रेजेंट रहता है। पिग में भी बात करें तो वही है, आठ से दस मंथ, इक्कीस दिन का हीट ऑयस्टर साइकिल और एक से पाँच दिन का क्या होता है, हीटिंग पीरियड होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे गेस्टेशन पीरियड।
गेस्टेशन पीरियड की हम बात करें तो जो गाय का गेस्टेशन पीरियड होता है वो होता है दो सौ तिरासी दिन। अब गाय का जो हम बात करें कि इसमें गाय जब दिया है तो जो गाय का इसमें साइंटिफिक नेम हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपको, क्या होगा इसका, ओके, इसका साइंटिफिक नेम बॉस इंडिकस हो जाएगा, ठीक है। गेस्टेशन पीरियड इसका 283 डेज होता है और chromosome number two N is equal to sixty present होता है। फिर भैंस की बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम होता है बोबेलस बोबेलिस, इसका गेस्टेशन पीरियड होता है 310 डेज का और two N is equal to fifty होता है। गोट की बात करें तो 148 डेज़ का इसमें क्या होता है गेस्टेशन पीरियड, 60 इसका क्रोमोसोम होता है। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है कैपरा हिरकस। भेड़ की बात करेंगे तो ओबिसरीज इसका साइंटिफिक नेम है, 150 डेज इसका गेस्टेशन पीरियड होता है, two N is equal to fifty four. Pig की बात करें तो सुस स्क्रोफेड डोमेस्टिकस जो है वो पिग आ जाता है, 114 डेज का इसमें गेस्टेशन पीरियड होता है और क्रोमोसोम नंबर 38 होता है। ऊँट की बात करें तो इसमें क्या हो गया 391 डेज, उसके बाद 74 इसमें क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। अब इसमें बता रहा है कि एनिमल्स और वाटर, फैट, प्रोटीन, लैक्टोज और एस, ठीक है, इसमें कितना कितना पाया जा रहा है। तो आप इस पर हाईलाइटेड है, ठीक है, इसको देखिएगा ध्यान से। गाय में जो पानी का मात्रा है वो 87.27 है और जो फैट परसेंट है वो है 3.75, ठीक है। तो इसमें से आप इसको देख लीजिए कि सबसे ज़्यादा किसमें और सबसे कम किस पे है। तो सबसे ज़्यादा जो पानी, सॉरी पानी गाय की बात करें तो गाय में 87.27 फैट इतना है और प्रोटीन 3.58% होता है, लैक्टोज 4.96 है, ठीक है, और फिर इसका एस जो है वो 0.70 है। भेड़ की बात करें तो 82.76% इसमें वाटर प्रेजेंट रहता है,
फैट इसमें होता है सेवन पॉइंट थ्री एट। उसके बाद आप देख रहे हो, इसके बाद बकरे में जो पानी है एटी सेवन परसेंट है, भेड़ में सेवेंटी नाइन है और ह्यूमन में एटी सेवन परसेंट है। फिर बात करेंगे फैट की, तो फैट जो है गाय में पाया जाता है थ्री पॉइंट सेवन फाइव, भैंस में रहता है सेवन पॉइंट थ्री एट और फोर पॉइंट टू फाइव होता है बकरे में, बकरे के दूध में, भेड़ में होता है एट पॉइंट सिक्स जीरो, ह्यूमन में होता है फोर पॉइंट थ्री जीरो। तो आप फैट परसेंट पे देखेंगे सबसे ज़्यादा फैट परसेंट किसके यहाँ पे दिया है, आपको दिया है भेड़ के, ठीक है। प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन भी भेड़ का ही सबसे ज़्यादा है फाइव पॉइंट फाइव जीरो। लैक्टोज जो है ह्यूमन में दिया जा रहा है सिक्स पॉइंट एट जीरो। और एस की बात करें तो ये भी किस में है, सीप में है। नेक्स्ट है मवेशी नस्लें। मवेशी नस्लें मतलब कि क्या बोले, काउ की, काउ की ब्रीड्स, ठीक है, काउ ब्रीड्स की बात करेंगे। तो इसमें आपको ब्रीड के नेम दिए, डेयरी की नस्लें। डेयरी की नस्लें मतलब मिल्च की, जो मिल्च पर्पस की जो ब्रीड होती है, मिल्च ब्रीड की बात करेंगे। तो इसमें आपको दिया है नेम ऑफ ब्रीड और डेयरी नस्लों के मूल निवासी, मतलब कि क्या हो गया इसका ओरिजिन, ठीक है। साहिवाल जो है इसमें मॉन्टगोमरी पाकिस्तान इसका क्या होता है, इसका ओरिजिन है। सिंधी क्या है, गाय, ठीक है, सिंध कराची पाकिस्तान इसका क्या है ओरिजिन। गाय गिर का, गिर गाय का क्या है, गुजरात और दक्कन में गिर। द्योनी का जो है उत्तर पश्चिम और आंध्र प्रदेश। साहिवाल को और किस नाम से जाना जाता है, तो साहिवाल गाय को ना जाना जाता है मॉन्टगोमरी, है ना, लोला, लंबीबार, मुल्तानी, तेली के नाम से जाना जाता है। बेस्ट इंडिजीनियस ब्रीड है। और गिर जो है, गिर की भी बात करें तो इसे काठियावाड़ी, सूरती, डेक्कन, ठीक है, गुजराती, इसके नाम से भी इसे जाना जाता है।
फिर है ड्राफ्ट नस्लें। ड्राफ्ट नस्लें मतलब कि जो सिर्फ बोझा ढोने के काम आती हैं, ठीक है, इसका मिल्च पर्पस में कोई योगदान नहीं होता है, ऐसी नस्लों को हम लोग ड्राफ्ट ब्रीड कहते हैं। तो बरगुर, कंगायम, हल्लीकार, खिलारी, बाकोर, कनक, कनकार, नागौरी और मालवी। तो बरगुर कंगयाम जो है वो तमिलनाडु इसका ओरिजिन है। हल्लीकार का जो है वो है कहाँ पे है, आपका जो कंगायम है उसका और सिनोनिम हो गया कंकड़ हो गया, ठीक है, कोंगू हो गया। तो तमिलनाडु में कोयम्बटूर में इसका ओरिजिन प्लेस है। ये जो है जल्लीकट्टू एक जो इसका यूज़ होता है, ठीक है, एग्रेसिव नेचर होने के कारण इसका जो सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में एक स्पोर्ट्स होता था, ठीक है, आ, होता है, वहाँ पे इसका यू इसको बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट के लिए, स्पोर्ट्स के लिए यूज़ किया जाता है जल्लीकट्टू, ठीक है। नेक्स्ट है बर्ग, फिर है हलीकार। हलीकार जो है, ठीक है, इसका जो सिनोनिम है वो नील है। इसका जो ओरिजिन है वो कर्नाटका है, ठीक है।
और उसके बाद हम बात करेंगे खिलारी। खिलारी का जो ओरिजिन है वो कहाँ है? महाराष्ट्र में। बाकुर का है बिहार में, कनकर का है उत्तर प्रदेश में, नागौरी का है नागौर राजस्थान में और मालवी का है मालवा मध्य प्रदेश में। अब दोहरे उद्देश्य की नस्लें, दोहरे उद्देश्य मतलब कि डुअल पर्पस, मतलब कि जो उनके फीमेल होते हैं वो किसके लिए काम आते हैं? मिल्च पर्पस से, और जो मेल होते हैं वो बोझा ढोने के काम आते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका जो सबसे पहले दिया है हरियाणा, हरियाणा का जो ओरिजिन प्लेस है वो है रोहतक, हिसार, हरियाणा। जो बेस्ट डुअल पर्पस के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसके जो बुलक्स होते हैं वो बहुत ही पावरफुल वर्क एनिमल्स होते हैं। फिर है कांकरेज, कांकरेज का जो ओरिजिन है वो है गुजरात पे है, ठीक है। कांकरेज का गुजरात में है। बन्नाई, बगाड़ी, बाधयार, नागू और सांकोर, ये सब क्या है इसका सिनोनॉम्स हैं, ठीक है। अब ये जो है इस गाय को जो है सवाई चाल के नाम से भी जाना जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सवाई चाल के नाम से कौन सी गाय की ब्रीड जानी जाती है वो है कांकरेज, ठीक है। ठीक है, राठी गाय जो है इसका ओरिजिन है अलवर राजस्थान। मेवाती का है कोसी प्रदेश में, ठीक है। इस गालाओ का जो है मध्य प्रदेश में, कृष्णा घाटी है कर्नाटका की। थारपारकर गाय जो है वो सिंध पाकिस्तान की है। अंगोल जो है गुटूर और आंध्र प्रदेश की है। डांगी जो है वो नासिक ठीक है, महाराष्ट्र की है। अब एग्जॉटिक ब्रीड्स की बात करें तो इसमें जो एग्जॉटिक ब्रीड है, ठीक है, हॉल्स्टीन फ्रीजियन, हॉल्स्टीन फ्रीजियन का जो ओरिजिन है वो हॉलैंड नीदरलैंड में है। ब्राउन स्विस का स्विट्ज़रलैंड में, जर्सी का जर्सी द्वीप ब्रिटिश चैनल में है, आयरशायर का है स्कॉटलैंड में, लाल रंग का डेन जो है डेनमार्क में, और जर्सी जो है वो है गर्नसी द्वीप में। फिर है मांस के उद्देश्य से तो हारफोर्ड जो है वो इंग्लैंड इसका ओरिजिन है, शॉर्ट हॉर्न जो है वो इंग्लैंड इसका ओरिजिन है, एबरडीन रोगस जो है स्कॉटलैंड, बंसिया गिफ्रोल जो है स्कॉटलैंड। फिर क्रॉस ब्रीड की बात करें कि किस किस क्रॉस का हुआ है तो करण स्विच जो है वो साहिवाल का क्रॉस हुआ है ब्राउन स्विस से, और इसका जो ओरिजिन है वो एन एन डी आर आई, ठीक है, Karnal Haryana, national dairy research institute, ये है करनाल हरियाणा में, और एन डी डी बी है कहाँ पे, ये आनंद गुजरात में, इसको याद रखिएगा आप लोग, है ना। करण फ्राइज जो है, करण फ्रीज जो है थार पार्कर और एच एफ होल्स्टीन फ्रीजियन के क्रॉस से बनी हुई है, N D R I Karnal Haryana में। फिर है जरसिंध, लाल सिंधी का क्रॉस जर्सी से कराने से हमें क्या सी नस्ल मिली है, जरसिंध, ठीक है।
एग्रीकल्चर कॉलेज नानी इलाहाबाद, ठीक है। सोनादानी जो है स्थानीय नस्ल और ब्राउन स्विस का क्रॉस कराने के बाद केरल इसका ओरिजिन हो गया। टेलर जो है देसी गाय और क्रॉस आयर साइड से होने पे इसका हो गया पटना। अन्य क्रॉस की बात करें तो सांता ग्रुटेनेस लघु सिंह का क्रॉस अमेरिकी ब्रह्मा से किया, जयम्पस आसा जर्सी का क्रॉस साहिवाल से, नई डेरू जेबू साहिवाल क्रॉस और जर्सी से। फिर हम बात करेंगे भेड़ नस्लों की उत्पत्ति और उनकी कुछ विशेषता। नेक्स्ट है नस्ल का नस्ल नस्ल का नाम और उसकी कुछ बात करेंगे, ठीक है। तो हिमालय क्षेत्र की बात करें तो पहली है गद्दी। गद्दी जो है वो जम्मू और कश्मीर इसका ओरिजिन है, ठीक है। रामपुर की झाड़ी जम्मू और कश्मीर, ठीक है। और उसके बाद बात करेंगे भाकरवाल जम्मू और कश्मीर इसका ओरिजिन है हिमालय क्षेत्र में। अब ये क्या करते हैं, ये ऊन ठीक गुणवत्ता वाली देती हैं। लोई भाकरवाल से प्राप्त की जाती है लोई।
फिर है लोही, ठीक है। लोही क्या हो गया, पश्चिमी क्षेत्र की बात करें,
लोही इसका ओरिजिन है पाकिस्तान, सबसे बड़ी भेड़ के नाम से जाना जाता है इसको। बीकानेरी जो पुगल है वो राजस्थान की है, उत्तम कालीन ये ऊन देती है। मारवाड़ी जो है पीबी
और राजस्थान, ठीक है, पंजाब और राजस्थान, और काला चेहरा इसका होता है मारवाड़ी का भेड़ का। जैसलमेरी राजस्थान रेगिस्तानी नस्ल के नाम से जाना जाता है जैसलमेरी को। मालपुरा टोक राजस्थान इसका ओरिजिन है, मांस के लिए उपयुक्त तो होती है। चोकला शेखावाटी राजस्थान, इस जिसे राजस्थान का मेरिनो कहा जाता है चोकला को। दक्षिणी क्षेत्र की बात करें, डेक्कन, महाराष्ट्र, कर्नाटका, सॉरी एपी, आंध्र प्रदेश, ठीक है। ये सबसे अच्छी मटन के लिए होती है, कंबल बुनाई के लिए भी फिट है डेक्कन की नस्ल, ठीक है, दक्षिणी क्षेत्र की है। नेल्लोर की बात करें वो आंध्र प्रदेश की है, सबसे लंबी नस्ल है। मंड्या जो है कर्नाटका का ओरिजिन है, सबसे सफ़ेद सफ़ेद रंग है। फिर पूर्वी क्षेत्र की बात करें तो शाहाबादी मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरपुर यूपी सर्वश्रेष्ठ ऊन उत्पादक है। हिसारडेल जो है हिसार से इसका ओरिजिन है, cross of Bikaneri cross merino. फिर भेड़ की विदेशी नस्ल की बात करें जो सबसे महीन ऊन की नस्ल होती है वो है मेरिनो,
जो कि स्पेन इसका क्या है ओरिजिन है। राम राम बुलेट जो है वो स्पेन इसका ओरिजिन है। मध्यम ऊन की नस्ल जो देती है वो है डॉरेस्ट हॉर्न, इंग्लैंड इसका ओरिजिन है। सफोक का भी ओरिजिन इंग्लैंड है। फिर लंबी ऊन की नस्ल जो जो कि बहुत लंबे लंबे ऊन देती है वो है लिंकन और लाइसेंस, इंग्लैंड है गया इसका ओरिजिन। करकोल हो गया अमेरिका।
नेक्स्ट हम बात करेंगे भैंस की उत्पत्ति। भैंस की बात करें हम, भैंस की हम बात करें तो पश्चिमी प्रकार में जाफराबादी, गिर के जंगल और काठियावाड़ गुजरात का इसका ओरिजिन है। सूरती, कायरा, बड़ौदा गुजरात। उत्तरी में बात करें हम नॉर्थ साइड पे नीली रावी, मोंटगोमरी, फिरोजपुर पाकिस्तान इसका ओरिजिन है। मुर्रा का ओरिजिन है रोहतक, हिसार, पैराल और गुड़ गुड़गांव जिला, हरियाणा, दक्षिणी पंजाब, यूपी, राजस्थान। भदावरी का जो ओरिजिन है वो है आगरा में है। मध्य और दक्षिणी प्रकार की हम साइड की बात करें क्षेत्र में सबसे पहली है टोडा। टोडा का ओरिजिन है नीलगिरी। फिर पारलाकड़ी जो है वो उड़ीसा इसका ओरिजिन है। मेहसाना है बड़ौदा गुजरात। गोदावरी का जो ओरिजिन है वो पश्चिमी गोदावरी आंध्र प्रदेश पे, नागपुरी का नागपुर महाराष्ट्र में है। पंढरपुरी का कोल्हापुर महाराष्ट्र में है। फिर बात करेंगे बकरी की नस्लों की, तो बकरी का साइंटिफिक नेम होता है कैपरा हिरकस, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसकी नस्ल कौन कौन सी है। कश्मीरी, पश्मीना, पश्मीना और कश्मीरी से आप समझ रहे हो कि इसका ओरिजिन क्या होगा, जम्मू और कश्मीर होगा। फिर है चेंगू, चेंगू कहाँ है, एचपी हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर इसका ओरिजिन है, देसी है ये, ठीक है। जमुनापारी, जमुनापारी जो है आगरा और इटावा यूपी में है। अब बकरी को क्या कहते हैं, गरीबों की कामधेनु भी बकरी को कहा जाता है, ठीक है। बीटल की बात करें, बीटल गुरदासपुर पंजाब में है। बारबारी यूपी और हरियाणा। बेरारी जो है नागपुर और वर्धा महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश में है। काठियावाड़ी की बात करें तो कच्छ यूपी, ठीक है, उत्तर गुजरात राजस्थान में पाई जाती है। ब्लैक बंगाल जो होती है वो ड्वार्फ है, ठीक है, ड्वार्फ है और ये सबसे ज़्यादा मांस के लिए ही फेमस है, ठीक है। तो इसकी बात करें पश्चिम बंगाल इसका क्या होगा, काला बंगाल, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल इसका क्या है, ओरिजिन है। मारवाड़ी की बात करें तो मारवाड़ राजस्थान, सिरोही का सिरोही राजस्थान, सूरती कहाँ से है, महाराष्ट्र से है। उस्मानाबादी जो है उस्मानाबाद महाराष्ट्र से है। संगमनेरी जो है पुणे अहमदा अहमदनगर से महाराष्ट्र से है। डेयरी बकरी की विदेश नकल विदेशी नकलें नस्लें, ठीक है। अब बात करें कि जो एग्जॉटिक ब्रीड्स हैं, ठीक है, डेयरी गोट की वो है सानिन, इसका जो ओरिजिन है वो है स्विट्ज़रलैंड में। और अंगोरा, अंगोरा का है तुर्की में, अल्पाइन का है यूरोप में, एंग्लो न्यूबियन का है इंग्लैंड में और टॉगेनबर्ग का है स्विट्ज़रलैंड में इसका ओरिजिन है। तो आप इसके ओरिजिन को याद कर लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे animal husbandry के क्वेश्चंस हैं आपको देख के ही लगा होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने बात किए हैं आज की इस वीडियो सीरीज़ में। तो हमारी वीडियो सीरीज़ कंप्लीट होती है। यदि आप HPS।
Agriculture development officer ADO की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप इसके कंप्लीट कोर्स को परचेस करना चाह रहे हैं तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। इसमें कोर्स का प्राइस है फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। आपको इसमें फुल स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, टेस्ट सीरीज़ आपको एग्ज़ाम के बेस्ड से दी जाएगी, आपको वन क्वेश्चन बैंक भी आप इस, इसमें दी जाएगी। यदि आप IBPS AFO mains के कोर्स को परचेस करना सोच रहे हैं तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। इस कोर्स का जो प्राइस है वो five hundred ninety nine rupees only है। इसमें आपको कंप्लीट नोट्स एग्रीकल्चर के प्रोवाइड किए जाएंगे, विथ पीडीएफ ई बुक्स दी जाएंगी, Agriculture Current Affairs की ई बुक्स दी जाएंगी, फिफ्टी प्लस आपको फुल लेंथ टेस्ट सीरीज दी जाएगी, व्हाट्सअप डिस्कशन ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा। इसके अलावा आपको इस कोर्स में इंटरव्यू गाइडेंस भी दिया जाएगा और इस कोर्स की जो वैलिडिटी है आपके एग्ज़ाम तक की इसमें आपको वैलिडिटी दी जाएगी। आप इस कोर्स को परचेस करने के लिए हमारे Android application agriculture and GK में जाके इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, या आपको इस हमारे वीडियो सीरीज़ के डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में आपको लिंक दे दी गई है, आप वहां से जाके भी इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। तो हमारी आज की वीडियो सीरीज़ कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और जुड़े रहें हमारे YouTube channel agriculture and GK और हमारे Android application agriculture and GK पे। Thank you.